bihar vidhan sabha chunav के तीसरे चरण का मतदान बीते दिन संपन्न हो गया। इस चरण के चुनाव में राजग और महागठबंधन के साथ ही तीसरी शक्तियों का भी इम्तिहान है। मिथिलांचल से लेकर कोसी और सीमांचल तक कई दलों में तीसरी ताकत बनने की होड़ लगी है। इनमें A I M I am के ओवैसी, जाप के पप्पू यादव, रालोसपा के उपेंद्र कुशवाहा के नाम प्रमुख हैं। इन दलों को मिलने वाले वोटों पर सबकी निगाहें टिकी है। यही वोट दोनों प्रमुख गठबंधनों को, खासकर महागठबंधन का गणित बना बिगाड़ सकते हैं। तीसरे चरण में जिन इलाकों में चुनाव हुआ है उनमें सीमांचल के जिलों में मुस्लिम मतदाता बहुतायत में है। कई जगह तो इतने हैं कि हार जीत के फैसले के लिए उन्हें किसी दूसरे की जरूरत नहीं है। इन्हीं वोटों पर ओवैसी ने नजरें गड़ा रखी है। मुस्लिम वोटरों में ओवैसी जितनी भी सेंधमारी करेंगे उतना ही ज्यादा नुकसान महागठबंधन का होगा। यूं तो मिथिलांचल और कोसी अंचल की कुछ सीटों पर मुस्लिम मतदाताओं की संख्या अच्छी खासी है, लेकिन ओवैसी का असर सीमांचल की कुछ सीटों पर रहने की उम्मीद है। ओवैसी ने चौबीस सीटों पर प्रत्याशी उतारे थे। वहीं जाप ने भी कोसी से लेकर सीमांचल तक प्रत्याशी उतारे हैं। इनमें कई राजद सहित दूसरे दलों के बागी भी हैं। खुद जाप अध्यक्ष पप्पू यादव मधेपुरा सीट से चुनाव मैदान में है। मधेपुरा के यादव मतदाता थोड़े अलग मिजाज के माने जाते हैं। ऐसे में पप्पू यादव इस पूरे इलाके में कितने प्रभावी रहे, इसका पता दस नवंबर को चलेगा। वहीं तीसरे चरण में रालोसपा के भी चौबीस प्रत्याशी मैदान में थे। उपेंद्र कुशवाहा ने दूसरे और तीसरे चरण में काफी संख्या में कुशवाहा प्रत्याशी उतारकर रालोसपा ने महागठबंधन और एन डी ए के वोट बैंक में सेंधमारी की कोशिश की है। यह कोशिश कितनी परवान चढ़ी, इसका भी इम्तिहान होना अभी बाकी है।